हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel target95 plus में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं, ठीक है, और हरित क्रांति क्या होता है, ठीक है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम हेडिंग डालेंगे हरित क्रांति। आइए इसके बारे में जानते हैं। हरित क्रांति का संबंध कृषि से है, ठीक है। जो हरित क्रांति है इसका संबंध किससे है? कृषि से है। भारत में अधिक अन्न उत्पादन के लिए उन्नत बीज, रासायनिक उर्वरक, कीटनाशकों, सिंचाई के साधनों को अपनाने पर जोर दिया गया, ठीक है। जो हरित क्रांति था जब आया था तो उसमें क्या किया गया था, मतलब अधिक अन्न उत्पादन के लिए, ठीक है, उसमें उन्नत बीज, रासायनिक उर्वरकों का, कीटनाशकों का, सिंचाई के साधनों का, ठीक है, उस पर अत्यधिक जोर दिया गया था। आगे देखिए, इस कारण फसलों की उत्पादकता काफी बढ़ी, ठीक है। मतलब इन सब के प्रयोग के बाद क्या हुआ, मतलब भारत में क्या हुआ, फसलों की जो उत्पादकता है उसमें काफी बढ़ोतरी हुई। इस क्रांति के फलस्वरूप खासकर गेहूं के उत्पादन में काफी वृद्धि हुई, ठीक है। जब हरित क्रांति आया था तो उसमें सबसे ज्यादा मतलब पैदावार हुआ था गेहूं का, ठीक है, उसमें काफी ज्यादा वृद्धि हुई थी। कृषि के क्षेत्र की यह क्रांति हरित क्रांति के नाम से जानी जाती है, ठीक है। मतलब जब वृद्धि होने लगी अत्यधिक तो इसी क्रांति को क्या कहते हैं हम, हरित क्रांति के नाम से जानी जा, जाने लगी, ठीक है। भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन हैं, ठीक है। मतलब जो हरित क्रांति के जो जनक हैं भारत में एम एस स्वामीनाथन हैं, ठीक है। तो यही था आज का वीडियो दोस्तों। आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।